अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज फॉरण रेट कलो के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और साथ ही बेल आइकोन को भी प्रेस करें इससे आपको हमारे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा प्लीज व असलाम अलाइकूम मैं आज आप लोग को लैब कोड की कटिंग और स्टिचिंग दोनों दिखाऊंगी और मैं इसमें आप लोग को सबसे ज्यादा दिखाऊंगी यह कितना शॉट टाइम के अंदर आप यह कोड कलर के साथ लैब कोड बना सकते हैं तो यह मेरे पास जो करेंगी तो यह जो ओपेन वाला हिस्सा है वह यहां से बटन पट्टी बनेगी इसलिए अपने तरफ रख कर सुरू करते हैं सबसे पहले जो मैं इस में करूंगी क्या ओ लेंद लेंद कितनी है लेंद मेरा है इसके तैयार थाटी इंच ठीक है तो नीचे से इसकी चौड़ अनिक पट्टी बनती है तो इसे जासे में धाइए इंच कपड़ा ज्यादा लोंगे गया तीन इंच तो ठीक लेंद सबसे पहले मैं ने मार्क किया ठीक है उसके बाद जो मार्क करते हम लोग हमेशा स्वलडर के मार्क करते है लेकिन इसमे ऐसे करूंगी ताक टायम बचे जो भी सब्सक्राइप जो भी बच्च विल सबसे पहले में ख्याल रफोगी मैं कितने की आपीचिरा की बनते हैं और ओस मैं पर सबसक्तेरी कर गोँगी नहroph gì परकर बाते हैं आर्कष में आप कर घुक बनते हों चाहते तो नकुत का बन अ 이후 कर दिए ज्यादा कर लें कोई मसला नहीं है नीचे से यह मेरा ठाइंच ठीक है यह लेंध परवांट हो जाए यह लेंध है ठीक है सबसे पहले में यह इस हिसाब के फॉल्ड कर लिया फॉल्ड करने के बाद आप यह कपड़े के उपर पेहने वाली है तो आम सोल्डर से इसके जैसे कम तो दिखें सरे साज साथ इंच, साध brilliant के शोंडार के साइज लें उसके बाद आप लेंar 60 के सोल्डार तो बड़ल उज़ी में की this क्पड़े की उपर पहनी के लिए बढ़ल भी अपक्तिन ही लूज होनी चाहिए है ठीक है आप इस के छेएंज निचे बिलकुल कम इसके त साड़े साथ यहां से भी आप साड़े साथ के लेकर इस्टेट करें चेश्ट इसके 20 इंच 19 इंच बलके साड़े 9 साड़े 9 के चेश्ट है तो कमर में दबाव सिर्फ आधा इंच की ओ कर दिया 9 इंच ठीक है यह 9 और बाकी जो इनके दामन है दामन के हिसाब लगाएंगे आप दामन इसके 22 इंच का है तो यह मैंने 22 में निसान लगाया आप इसके ले लेने के बाद यह स्ट्रेट जाएंट करें और यह वाला इस राउंड से जाएंट करें इसके तक होता है कम से कम एक से सवा इंच नीचे आप सोल्डर के कटाई करेंगे यह 3 इंच के मेरे हाला है इसके हाला के भी मैं निसान लगाँ यहां से तीन इंच और यहां से है इसके साड़े टीन इंच यह है अब जब मैं सोल्डर के कटिंग कर रही हूं यह देखें यह इस तरह से गया है साइडों से आप थोड़ा थोड़ा एक कपड़ा रखें इसमें एक सिस कपड़ा रखते नहीं है आदा इंच पुना इंच का कपड़ा ठीक है यह फ्रेंट पीस पिन अप करें या आप सभाल के उठा लें यह पिन अप करने की बाद इसको इसी तरह उठाएं और सेकेंड पीस बैक पीस जब कटेंगे तो बैक में भी एक इसकी प्लेट आते हैं और बैक में बीच में कट होते हैं तो उसके देख लें यह दो दो इंच के में गैप छोड़ रही हूं बैक में इसबार में यह कटा हूँआ साइड में है जोडा हूँआ बीच में है यह रखा है और से अधा इंच कपड़ा आप बैक पीस में बड़ा रखें और बिलकुल इसी तरह है कटले हैं यहां से दो इंच यहां से दो इंच एन्च रखा मैंने दो इंच में आप निसान लगा ले ताकि जब आप स्लाए लगाए तो आपको सलाए की आमदाज हो जह कितना हैं ठीके कि है कि यह यहां से आप आठ इंच, साड़ह आठ इंच पे एक निसान लगाए जो पीछे का काठ होगा क्योंकि नीचे से मोरने के बाद ये कट तक्रिबान साथे पांट छे इंच का तयार होती हैं अब ये जहां से पिटिंग के सलाई लगेगा वहां से बिल्कुल बाराबर कट है आप ये हो गया मेरा बैक और फ्रेंट के कट अब ये जो मैंने निसान लगा लिया ये साड़े आठ पर मैंने यहां पर एक कट लगाऊंगी ये देखें एक कट लगाया है कट लगाने के बाद इसको दोपीस कर दूंगे ठीक है ये हो गया अब ये जो हाला मेरा हाला देखें कट रहें यूँ डबल रख करी ये हाला कट रहें हूँ आप ये जो कॉलर लगेगी कहा तक कॉलर लगेगी यहां से डेर इंच में आप एक टुक लगाए जो उतना तक यह बंद होगा और उपर से बांकी कॉलर लगाए तुक लगाने के बाद आप देखे जो मेरा बैक ना उल्टा पीस कोंचा और सिधा पीस कोंचा तो मैं इसको इस तरह से दोनों साइड के ऐसे रखकर सिर्प टुक तक एक स तो और राट की पीश यह हो गया अभी जो बैक पिस है ना मेरा फीक पेस का जो आधा इंच में लंबा ज्यादा रखा है एलिक शुलटर के साथ बिल्कुल बराबर रखते होए वह आधा इंच में इस्तरह से गुलाई दूंगी को आधा इंच सिरफ आधा इंच है इस तरह इस चापी तका कोट के कटिंग के से लगाने के बाद ना चाहरे हूं तो ये कटिंग करने के बाद यह मुद्द कर बारा इंच की कॉलर लगा वो भारा इंच की कॉलर लगेगा इसके न एए तो मेरे ये ये दो इंच तो बैम के शिलाई में चला जाएगा ना यह साइद आपको बड़ा दिख रहा है दो इंच तो अभी मैं कॉलर की कटिंग कर रहे हूं और इसमें जो जेब लगेगा वह भी मैं कटिंग कर रहे हूं फिर एक साथ आपको शिलाई करके दिखाऊंगे यह देखें यह कपड़ा एक रिस बने हुई है कॉलर के कपड़ा यह बारा इंच का कॉलर बनना है मेरा बारा इंच के कॉलर तो शिलाई के लिए में रखकर यह बारा के निसान लगाया है यहां से मैं धाई इंच लूँगी शिलाई में आधा इंच चला जाएगा दो इंच क यहां से लिया मैंने यह किंज ज्यादा करके साड़े तीन ठीक है तो आप पीछे की जागा तीन इंचे वह समझ ले इस्ट्रेट आए उसके बाद राउंड आए जैसे सिर्वाने की कॉलर काटने के लिए हम लोग करते हैं तो यह इस्ट्रेट आने के बाद इस तरह से कट लगानी है जितना सिलाइ के दबाउ में लेते हैं उसी साब के एक कर्ठ लगानी है यह गवित अधिर अपिशेसें गले की तरफ से यह मेरा के जो बहुत आसान तरीक हैसे पहले मैंने जेब का एक लंबा कपड़ा लेका रहे हैं उप़र लगा लिए एक मोटी काघ़ जेब के सेब के कट लिया मेरा कितने भी जेब का बनाना हूँ फिर एक ही साइज का बनाना मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगी में इस तरह से काज़ज के साथ साथ, जब आप मोटी काज़ज़ के साथ साथ इस तरी लगाएंगे ये बड़ा ही फिनिसिंग तरे बशकत है आपके जिब तयार हो जाएगी आप कटिंग करके इसको Hटा लें है यह स्लिप्स की कटिंग आप हर्मल से साइज ले ले यह मेरा साधी नाउका कटेगा इसकी बगल साधी नाउका होगा लेंद तैयार इसका 18 इंच की हें ठीक है तो यह मैं कपड़ा इस तरह से डबल किया साधी नाउका कपड़ा हो रहाराम से भल बन जाएगा और में 3 के अधा इंच उपर लाए होगा नीचे से दो इंच मोटा पट्टी बनेगी तो वह धाइन चला जाएगा इसलिए टूटाल में में तीन इंच लेंद इसके बढ़ा रहे हूं स्लिप्स के लेंद तीन इंच बढ़ाया अच्छा इसमें जो बगल का कटाए होगा यह चार इंच का ठीक है यह चार इंच और आपको अगर बगल का सहीद नहीं देना आते हैं तो आपका मिज को इस तरह से नीशन लगाने के बाद आपका मिज के बगल भी रख सकते हैं रख सेब देना नहीं आता तो इसको रखे आप इस तरह से रखने के बाद कटिंग शुरू करें तब भी आपसे हो जाएगी यह बगल आला कपका कम कटना है बिलकुल इहां से ऐसे जाए और यह बगल के जगा थोड़ा कम कटें आप फ्रांट के बीच थोड़ा गहरा कटते हैं तो यह दो पल्ला एक साथ उठाए और यह इस तरह से गहरी करें ठीक है बिच में कट लगाएं सिंटर और यह मेरा बैक पीस है जो दो इंज की मार्जिन रखा था उसमें में से लाए लगा लिए यह दिखें यह जो कट के पास आएंगे ना तो कट से नीचे के तरफ एक इंच और आ जाए और उसको पक्का कर लें ठीक है अब इसको सिंपली मोंड़ना है और उपर लापीस जैसे बॉक प्लेट बिठाते हूं इसी तरह दीखें बिठा के से लाए यह हो गया सिधा साइट सिधा साइट में देखें फ्रैंट के गला जो फॉल्ड किया हुआ था कपड़ा हुआ अलाग करके बिलकुल सोल्डर के सिर्फ एक-एक कपड़े के सोल्डर जोड लिया फ्रैंट के पीस जोड लिया मैंने यह देखें दोनों साइट के जोड लियां मेरे पास कॉलर के बीच दोने के साइड के सिरे लगाए लगाने के बाद यस interacting प्रेश लगाने के बाद दबल किया और पीच का बासे का प्रण लगाए ये देखेная यह सीधे साइड से आप लगाएंगे, एक पल्ला उपर रखके नीचे वाला पल्ले का सिलाई, जो मैंने कट लगाया था, तीछा कट वो सिर्फ बैक के गले के हिसाब करके हो, और एक सिंटर के कट भी लगाया है, तो वो भी में गले के बीच के जो सिलाई है ना, उसके अब फ्रेंड के पीस के फिल्कील जो क्रीस बैठाई हो था, वह सिर्फ रखके, यह ने सिलाई और यह कॉलर से संभलते हैं ले जाए और देखे कहां तक जा रहे हैं, जहां तक जा रहे हैं, उसको संभलके पकड़े, और बस यह सिलाई लगा ले, ठीक है, मैं एक सिलाई, और यह जो उपर अलापला है, जो मेरा क्रीस बठाया होगा था, उसको आधा इंच में ने सुल्डर के जगा से फॉल्ड कर लिया, यह पक्का करके हटा दिया, दूसरे साइड से भी बिल्कुल इसी तरह करूंगी मैं, यह देखें, काट को काट मिलाएं, और क्रीस को पकड़ क्यार सिलाई शुरू करें, जो कॉलर में इसलिए बीच में पीछे लगा चुकी थी, जो यह मैं रूछे संभालने में डबल करके रखे कॉलर को, और यह सिलाई लगाए, यह लग गया सिलाई, आब यह जो बीच का एक पल्ले की मैंने सिलाई लगा था, एक पल्ला खुला ह अच्छा था, उसको मैं अभी शिलाई लगाऊंगी, यह देखे किस तरह से यह है, यह फॉल्ड करके सिर्फ एक शिलाई लगानी है, यह देखे, समझ में आ रहा है किस तरह से, हाँ इस तरह से शिलाई लगाने है बस किनादे से, कपड़े सारे अंदर रखकर एक सिलाई, क यह देखे, यह देखे, यह कोट कलर की पहली बटन लगते हैं बगल तक, कमीज की जो बगल है वहां तक, और यह पॉकिट लगेगा इसका, सुल्डर से लेकर 20 इंच नीचे, सुल्डर से साइज ले और 20 इंच पे आप पॉकिट रखें और इस साइड से यह धाई इंच के गैप होगा, ठेक हैं, यह दोनों जिव लग जाएगा, और यह बाजू रख लें, आप बस रेडी, कर दाएगा इंच,